कि एनिवन आप लोग थम सब के त्रू भी लिखके बता सकते हैं और शाट बॉक्स का भी जादा से जादा यूज कर सकते हैं तैंक यू सो मच सर फॉर टेंग मी डाट मैं स्क्रीन कि किस तरह से हम अपने है को बहुत ही अच्छे से ब्यूटिफुली रख सकते हैं और कौन-कौन से उनके इनीशियल स्टेपस है जो हमें तरह को करना काफी जादा जरूरी है विकार है एक ऐसा हमारी बॉडी का पार्ट है we can say जिसके वज़े से जो हमारा confidence level जो हमारा look है वो बहुत सदा enhance करता है So, today we will talk about hair care by Keva, Keva के product से, हमारी company के product से हम किस तरह से अपने बालों का बहुत खुबसूरती से खयाल रख सकते हैं, ताकि हमारे बाल भी बहुत अच्छे और खुबसूरत भी रह सके And before starting the session मैं आप लोगों के सामने हाप पे यहाप पे जो मैंने screen represent किया है और जो हमारा यह webinar है, यह facebook live भी हो गया है तो आप लोग अपने जादा से जादा team members जो है, उनको भी share कर सकते हैं, जिसके वज़े से वो लोग में बात करें, तो सबसे पहला जो हमारा step होता हेर केर को लेके वो रहता है oiling, oiling करना बहुत ही सादा सरूरी है अगर हम oiling नहीं करते हैं और सोचते हैं कि ऐसे ही हम लोग अपने hair का अच्छे से care करेंगे, तो you know तो उसमें बहुत सारे फिर problems आने लग जाएंगे, क्योंकि बाल अच्छे से oiling नहीं करने के वज़े से बहुत सारे health issues होने के chances काफी बढ़ सकते हैं और इनके साथ साथ hair fall भी काफी ज़्यादा होने के problem hair damage होने के problem और भी बहुत सारे hair related problems काफी ज़्यादा बढ़ जाएंगे hair oil है, यह specially अगर हम लोग देखे तो non-sticky है, non-greasy है with the goodness of leaven natural oil का So, इस वज़े से यह non-sticky और non-greasy बनाए गए है क्योंकि, you know, बहुत बार teenagers या या फिर कभी-कभी हमें खुद भी ऐसा लगता है कि हमें कहीं बाहर जाना है, हमें कहीं event पे जाना है और अगर हम लोग oil लगाते हैं तो कहीं बहुत चिप-चिपा सा क्योंकि हमने अभी भी शांपू किया हुआ है कहीं बहुत stickiness जैसा बाल लगेगा तो जिसके वज़े से बहुत चिप-चिपा रहेगा ढूल मिटी बाहर जाएंगे और ज़दा आके attract होगा उसके उपर हमारी बालों के उपर रहेंगे और ज़दा हमारे बल गंदे होने लग जाएंगे और ज़दे तर हमारा look खराब होने लग जाएगा जिस वज़े से हम oil लिंग को बहुत ही ज़दा कम करने लग जाते हैं कभी-कभी ऐसा है कि you know teenagers के टाइम में school colleges के टाइम में हम oil लगाना ही छोड़ देते हैं तो यह सबसे बड़ी जो problem है तो यह problem का solution है जो कि हमारा 11 in one hair oil है क्योंकि यह non-sticky है जैसे आप इसको use करते हैं आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि बहुत चिप-चिपा सा बहुत greasy जैसा कुछ लग रहा है यह natural हमारे hair को रखने का काम करते हैं इसमें 11 ingredients पाए गए है 11 इनके compositions है यहाँ पे अगर हम लोग देखे इसमें आमला seed oil पाए जाते है आमला हमारे ऐसे भी हमारे हमारे बालों के लिए बहुत अच्छे से work करते है और ancient time से आमला को बहुत अच्छा एक hair का vitamin C का source माना जाता है और आमला हमारे hair conditioning के लिए भी बहुत अच्छे से काम के जाते हैं जैसे आमला, रीथा, शीका का यह सारी चीज़ें हमारे hair के लिए काफी अच्छी होती है bring rudge इसमें पाई जाते है bring rudge को हम लोग बहुत अच्छे से you know brain tonic के तरफ से भी बोलते हैं कभी-कभी ऐसा होता है कि थोड़ा सा headache काफी जादा होने ही लग जाता है stress काफी जादा लगता है थोड़ा सा सरदर्देरी लग जाता है इसमें bring rudge oil भी add on किया गया है जिसके वज़े से थोड़ा सा जो बहुत stress रहती है तो इसको massage करने से stress level भी थोड़ा काफी हद तक कम हो जाता है olive oil जो कि nourishment provide करने का काम करेंगी tea tree oil इसमें पाई जाते हैं sheikakai oil पाई जाते हैं जो कि बालो को sheikakai बालो को घरना बनाने का काम करते हैं sweet almond oil है olive oil इसमें पाई जाते है olive oil इसलिए पाया जाता है क्योंकि धूप में बहुत सादा रहने के वज़े से या फिर बाल बहुत जदा रूखे-सुखे हो जाते हैं olive oil एक तरह से conditioner का काम करते हैं हमारे बालो के लिए shine प्रोवाइड करते हैं इसमें groundnut oil है moonfalli का दिल जिसको बोलते हैं आरगन oil है coconut oil है और sesame oil भी इसमें पाय जाते हैं जो कि काफी जदा ये सारे इनके leaven ingredients है इसी वज़े से इस product का नाम leaven in one रखा गया है so यहां पे जो हम लोग देख रहे है आमला सीड aloe vera oil इसमें tea tree oil, shiga kai almond, olive oil इस सारी चीजों से ये हमारे हेवेयर को बहुत ही अच्छे से vital nutrition provide करते हैं नरिश करते हैं हमारे hair के follicle को नरिश करते हैं, stimulate करते हैं हमारी roots and scalp को जो कि अप जिनके भी ये concern रहते हैं आप लोग जैसे कोई new logo से मिल रहे है आपके team में कोई ऐसे person है जिनको hair gray के बहुत ज़दा problem हो रहे है, बहुत ज़दा बाल भी गिर रहे हैं, तो वो आप से जब solution पूछते हैं आप आग बंद करके ये oil जो है, बहुत अच्छे से आप उनको provide कर सकते हैं, उनको suggest कर सकते हैं because ये हमारे gray hair के लिए भी preventable है, काफी अच्छे से prevent करते हैं और hair fall जो बहुत ज़दा होते हैं, उनसे भी prevent करने का काम करते हैं ये हमारे hair को smooth and shiny provide कर रहे हैं जिसके वज़े से काफी ज़दा damage hair जो दिखता है ये सारी चीज़े रहती है ये बहुत अच्छे से maintain करने का काम करते हैं so, इनके benefits के बारे में देखे, ये हमें किस तरह से help करेंगी और इनसे हमें पता चलेगा कि किन किन लोगों को कौन-कौन से से person है जो वो use करते है तो उनको क्या-क्या उनसे benefit मिलने वाला है सबसे पहला है जिनका hair बहुत ज़दा damage है rough है, fragile है तो उनको हम ये provide करेंगे जिसके वज़े से रूखे-सूखे जो fragile hair है ये smooth and silky and shiny बनाए रखने का काम करते हैं जिसके वज़े से natural shine provide हो सके ये हमारे hair को strong करे रखने का काम करते हैं हमारे बाल जो है हमारा base जब strong रहेगा इमारत जब strong रहेगी तो बोलते ना कि building भी काफी strong रहती है इस तरह सही अगर हमारा roots strong रहेगा हमारा hair भी काफी हद तक strong रहेगा मान लीज़े कि अगर हम अपने roots का care नहीं करते हैं सिर्फ बालो का care करते हैं will not give you any effect वो कभी भी कुछ भी उतना effect नहीं मिलने वाला है so जिस वज़े से हमारे roots जितने strong रहेगे roots पे हमने सबसे ज़दा focus करना है उसके बाद बालों पे करना है तो वो हमारे लिए better रहेगा prevent करते है hair fall को repair करते है hair damage जो होते है उनको improve करते है styling को styling सही से नहीं कर पाते है hair बहुत ज़दा you know विखरे विखरे जैसे लगते है वो proper नहीं हो पाते है manage नहीं कर पाते है dandruff को भी control करते है आपके पस कोई भी questions आते है या फिर जब आप you know counseling के लिए जाते है पिर जो भी रहता है तो वहाँ पे ये सारे personal care products है ये सारी चीज़े oil जो है हर घर में हर लोग use करते है बस कभी-कभी ऐसा होगा कि daily use नहीं करके इसको हफ़ते में तीन से चार बर use करते होगे बट use तो हर घर में होता है ये product हर घर में जब use होता है तो इनकी need भी बहुत ज़ादा होती है और ये हमारे पास से sale out भी काफी अच्छा खासा हो सकता है जिनके भी ये problem रहते है कि उनको काफी ज़दा डांड्रफ है गर्मियों में oily dandruff होते है और ठंडियों में ज़्यादा तर dry dandruff होते है सो ये हमें चाहिए वह oily dandruff हो चाहिए वह dry हो ये दोनों से ही हमें prevent करता है control करता है क्योंकि dandruff itself is a fungal infection dandruff कुद एक fungal infection है जिसके वज़े से काफी ज़दा hair fall होने के chances हो सकते है prevent करते है splittance दे जो दो मुहे बाल है उनसे हमें बहुत अच्छे से prevent करने का काम करते है और इनके साथ साथ अब अगर दो मुहे बाल हो चुके है already तो अगर दो पार्ट में वो white हो गया है hair दो मुहे बाल हो गया splittance हो गया है तो वो तो फिर से stick नहीं होने वाला है जिस वज़े से आप बहुत अच्छे से जाके salon में trim करवा सकते है इनके साथ साथ अगर आप घर बहुत जादा नहीं है एकदम थोड़ा सा है बहुत नीचे में है वो उनके double faces रहते है splittance रहते है इस वज़े से तो हलका हलका एकदम seizure से आप cut कर सकते है if you are able to do अगर आप कर सकते है तो नहीं तो अप salon जाके बहुत अच्छे से trim करवा सकते है उसकी बाद आप इसको हमेशा अच्छे से use करिए ताकि आगे चलके कभी भी splittance के problem ना हो gray hair के लिए preventable है nourish करते हैं हमारे roots को हमने क्या करना है बस 3-5 ml हमारे ये oil लेके बहुत अच्छे से अपने scalp में massage करना है hand से और इनके साथ-साथ hand से massage करने के बाद बहुत अच्छे से massage करके अपने hair में भी और उनके tip में भी use कर सकते हैं जो की काफी जदा helpful रहेगा अब यहाँ पर 3-5 ml इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि सबके बाल एक जैसे नहीं होते हैं अगर कोई male person है उनके hair बहुत short हो सकता है अगर कोई female है उनके hair short भी हो सकते है shoulder तक भी हो सकते है depend करता है hair पर जितना उनका hair है और जितना उनका hair ठिक है उसके हिसाब से जितनी oil के requirement है उतनी से अपने oil को massage कर सकते है अगर ऐसे रहता है यहनो कि बहुत जादा आपका hair fall हो रहा है या फिर कुछ oil जो है वो सही से लग नहीं पा रहा है जैसे कि एक ball में थोड़ा सा अपने oil निकाला फिर हलका हलका करके पूरे अच्छे से scalp में massage कर रहे हैं अगर आपको लग रहा है कि वो थोड़ा सा waste हो जा रहा है सही से लग नहीं रहा है तो यहां पर आप लोगों की पास एक trick भी है को आप बहुत अच्छे से use कर सकते है and the trick is कि आप हलका सा cotton जो है रूई जो है आप एकदम थोड़ा सा बहुत जादा नहीं एकदम थोड़ा सा cotton ले लीजे उसको थोड़ा सा round कर लीजे और आप oil में dip करके और section wise कर करके मतलब जहां से अगर जिनके बाल लंबे है तो आप इस तरह से section करकर के अच्छे से oil को put on कर सकते है जिसके वज़े से आपके oil उसके अंदर अच्छे से cotton के अंदर soak भी कर लेंगे और आप अच्छे से लगा के देन उसको आप मसाज कर सकते है पूरे section wise में लगा के देन आप उसको मसाज कर सकते है उसके बाद आप hair में लगा लिजएगा हाथ में अच्छे से लेके इस तरह से इनको कर सकते है और oil जो है ये gently हमें मसाज करना है बहुत अच्छे से circular motion में ताकि roots में penetrate हो सके oil इनके साथ साथ ये हमारे apply to the strand of the hair with soft hand soft hand से हम अपना use कर सकते मसाज कर सकते strands में लगा सकते है scalp को nourish करेगा और इसके साथ साथ just after leave it after oiling about an hour at least एक घंटे से दो घंटे कम से कम shampoo करने से दो घंटे पहले आप oiling लगाईए या फिर आप में लगाईए फिर उसके बाद wash कर दीजे लगा कि दिन में तीन से चार दिन तक अगर हम hair oil लगा के रखते हैं hundred percent उसे बाल hair fall होगा ही होगा बहुत जदा खराब दिखेगा दीरे दीरे करके हमारी यही आदिते होगी और हम hair fall को अगर ignore करते रहेंगे तो वो एक time ऐसा आएगा कि पूरा scalp जो है वो पूरा खाली होने लग जाएगा पूरा यहां से पूरा scalp दिखेगा है बहुत कम दिखेगा ना के बराबर तो इस तरह से हम use करेंगे तो better रहेगा हम सब के लिए हमने यहां पे oil के बारे में discussion किया oiling करने के बाद आप यह shampoo का बहुत अच्छे से use कर सकते है which is skypo, onion, biotin, shampoo with conditioner आपको अलग से conditioner की ज़रत नहीं पड़ेगी और यह जो हमारा इनके benefits के बारे में देखे onion juice जो है improve करता है growth by boosting the level of antioxidant enzyme catalyst जिसके वज़े से हमारे बाल जो बहुत सादा गिर रहे है hair fall हो रहे है और उनके साथ-साथ बाल बहुत पतले हो गए है तो यह उनको ठीक करता है nourish करते हैं यह हमारे hair के follicles को with its rich content of sulfur इसमें पाई जाते हैं rich sulfur content जो है यह help करते हैं minimize करते हैं and breakage को जो बाल बहुत पतले होते है और तूटने लग जाते हैं चाहिए वो बीच में से भी तूटने लग जाते हैं यह उनके लिए काफी ज़दा helpful है biogen जिसको हम लोग vitamin B7 के नाम से भी जानते हैं यह stimulate करता है keratin को keratin protein का एक form होता है और protein हमारी body में जरूरत है जो कि यह keratin का production है increase करता है follicle के growth को हम बार बार एक word बहुत जादा देख रहे हैं और जिसका नाम है follicle यह follicle जो है एक simple तरीके से हम बोले follicle हमारा अगर open रहेगा root जो रहेंगे तो अच्छे से care करने से नए बाल आएंगे ही आएंगे लेकिन अगर एक बार follicle बंद हो गया है care नहीं करने के वज़े से उधर से कभी भी फिर hair नहीं आएंगे फिर hair transplant कराने के chances हो जाएंगे so it's better कि कभी भी hair के follicle बंद ना हो बहुत अच्छे से वो उपन रहे जिसके वज़े से हमारा hair का growth भी काफी अच्छा हो सके राइट इनके साथ साथ यहां पर अगर देखेंगे अनियन बाइटिन शांपू विद कंडिशनर जो है यह हमारे इसमें इसमें रिच इन नियूट्रियंस है विटमिन्स है आंटी ऑक्सिडेंट है जो की हेर फोल को कंड्रोल करता है टैंगल सोने लग जाते हैं उलच्छी नहीं लग जाते हैं बाल तो यह उनको ठीक करते हैं स्काल्प की हिल्ट को अच्छा रखते हैं जो वीक वीकर हेर रहते हैं डामिज हेर रहते हैं हलका सभी से टच करने से हमारे हाथ में बहुत सार जो बाल आ जाते हैं जो वीक रहते कमजोर रहते हैं यह रूट्स को भी बहुत अच्छे से नरिश करने का काम करते हैं फ्रिस फ्री बनाए भी straight कर लेते हैं अपनी हैर को बहुत ज़दा color करते हैं अपने हैर को तो जिसके वज़े से damage और dry होने लग जाता है यह उनको भी ठीक करने का काम करते हैं इसमें onion extract है almond extract है natural source है which means B7 का biotin का और इनके साथ साथ अब हमें इनके benefits से पता चलेगा कि हमें यह product किनके लिए better रहेगी कौन ऐसे लोग इसको use कर सकते हैं सबसे पहला है कि यह hair fall को control करता है और हमारे hair के growth को अच्छा रखता है which means यह हम सब ने use करना है क्योंकि आज के time में हर किसी को थोड़ा न थोड़ा hair fall का problem होता है और hair growth सही से नहीं हो पाती है यह तो उनके लिए रहेगा प्रोवाइट करते हैं nourishment यह हमारे hair के nourishment को प्रोवाइट करेंगे growth को अच्छे से प्रोवाइट करेंगे motionarize करते हैं हमारे scalp को stronger रखते हैं हमारे roots को ताकि बाल भी हमारे जड़ से मजबूत हो soft silky शाइनियर बनाते हैं dandruff reduce करते हैं और इनके साथ-साथ frizz free look भी provide करने का काम करते हैं condition करते हैं जिसके वज़े से हमारे बाल बहुत smooth and soft से लग सके हमने जिस तरह से हम शांपू करते हैं वैसे ही करना है उसके अलावा इसमें ऐसा कुछ भी ऐसा नहीं है कि इसको किस तरह से यूज़ करना है हलका सबस बालों को गीला कर लीजेगा हलका लिवकवाम वाटर अगर रहता है बहुत अच्छा रहेगा शांपू थोड़ा सा लेके लादर क्रीट करके बहुत अच्छे से अपनी बालों में आप शांपू कर सकते हैं देन प्लेन वॉटर से आप वाश कर लेंगे शांपू कभी भी यूनों जब भी हम करते हैं मैं एक बार फिर से यहां पर जरूर आप अच्छे से शांपू करने की जरत है हेड एकदम स्ट्रेट रहेगा प्रेशर बहुत ज़ादा पड़ेगा आपके बालों के उपर और जिसके वज़े से जो अच्छे बाल भी होंगे जो नहीं तूपने के भी होंगे वो भी तूपने लग चाएंगे सो थोड़ा सा हलका सा डाउन करेंगे तो बहुत ज़दा प्रेशराइज नहीं फील होगा अब भी हमने यहां पर जो ऐसे दो प्रोड़क के बारे में डिसकेशन की वो हमने इंडिवीश्वन प्रोड़क के बारे में देखा जो की हमारा ओईली प्लस हमारा जो शांपू है उनके बारे में अब यहां पी जो हम लोग देखेंगे बाक तू दे नेचर विद काइपो विच इस काइपो हैरफॉल कंट्रोल किट जिनको बहुत साधा हैरफॉल हो रहा है अनकंट्रोलिबल तो आप यह हैर के हैर के ट्रीटमेंट जो है आप इस किट से उनका ट्रीटमेंट प्रोड़क करव है अगर कुछ हमारा इंटरनल एक्सटरनल है तो उसके वज़े से भी प्रॉबलम्स हो सकते हैं मेडिकेशन करने से पूर निutrition रहता है निट्रिशन अच्छा नहीं होने से जंक फूट बहुत जादा खाने से ओली स्पाइसे फूद्स तो उनके वज़े से भी हो सकते है ऐ सब्सक्राइब से हीर लॉस होने लग जाता है अगर कुछ infection है डंव में अ करवाते हैं जिसके वग cookie कर्वाते हैं जिसके वजे हो सकते हैं बहुत लोगों को सो यह उन सारी प्रॉब्लम का सल्यूशन है हमारा हेरफुल कंट्रोल कि और एंटी हेरफॉल सल्यूशन विच इस मेड इंडिया मेड इंडिया है हंड्रिट परसेंट नाच्रल इसमें कोई भी ऐसी चीज़े नहीं है जो कि हमारे हेर को कभी भी खराब करें यह suitable है male और female के लिए क्योंकि जितना female को hair fall होता है male को भी बहुत साधा hair fall होने के chances रहते है 66% आप लोग बोल सकते हैं और 35 hit करते करते बहुत साधा मतलब यह जो आगे का पूरा portion है देर देर बहुत लोगों का खागी होने लग जाता है most of the person का right तो जिस वज़े से यह male female बहुत अच्छे से work करते हैं दोनों के लिए से टेबल है external use के लिए है daily आप इसको use कर सकते है safe है इसमें coconut oil till oil glycerine यह सारी चीज़े पाई जाती है इनके साथ साथ इसमें hibiscus पाया जाता है जो भी dandruff के लिए अच्छा है बालो जो ग्रे होते हैं लिए बहुत अच्छे से प्रिवेंटेवल रहेंगे नीम है अगर कुछ infection होता है तो उनसे provide करेंगे dandruff को दूर करेंगे आलो वे रहे जो बहुत चिप चिपासा greasy जैसा feel होता है हम लोगों को यह हमें उनसे भी बहुत अच्छे से दूर रखते हैं इनके साथ साथ भूप के वज़े से जो डामेज हो गए होते हैं हमारे बाल रूखे सुखे हो गए होते हैं उनको यह helpful करते हैं वीटी वह एक्स्ट्राक्ट इसमें पाई जाते हैं जो कि ग्रोथ को बहुत अच्छा रखते हैं शाइन को अच्छा रखते हैं टेक्शर को इंप्रूफ करते हैं रेजिवेरेज करते हैं अमला इसमें पाहए चाते हैं विट्मिन सी काफी अच्छा, खासा नहीं इनके साथ और shine, यह बनाए रखने का काम करते है, apple extract पाए जाते हैं, जिनके बाओग बोहुत सब्सक्राइब उनके scalp बोहुत सब्सक्राइब है, तो dry बोहुत सब्सक्राइब भी ओंगे तो यह उनको THEEK करते हैं, argan oil इसमें पाए जाते हैं, infection से दूर रखते हैं, या फिर अगर कुछ hair styling करते हैं, जिसके वज़े से hair खराब हो रहे हैं, तो ये उनकों भी छीख करेंगे, elasticity को promote करते हैं, keynote ही इसमें पाय जाते हैं, prevent करते हैं, splittance से, दो मुहे बालों से, sunflower oil जो की shine और softness प्रोवाइड करता है, wheat germ oil इसमें पाय जाते हैं, smooth finish प्रोवाइड करते हैं, repair करते हैं, existing damage जो भी आपके बालों में जो damage हो चुके हैं, जो existing हैं, अभी भी exist कर रहे हैं, उनको दूर रखते है इसमें तिल का तेल भी पाया जाता है, और तिल का तेल भी ये माना जाता है, कि जो बाल white होने लग जाते हैं, या फिर बाल जो बहुत पतले हो जाते हैं, पुरे scalp देखते हैं, तिल का तेल बालों को घनापन प्रोवाइड करने का काम करते हैं, सो उनके सारे यहां पर आप देख सकते एवन सारे जितने भी इंग्रीडियन्स हैं सारे इंग्रीडियन्स कहां पर इमेजर्स भी है ताकि हमें उनको देख के और सदा हम clear हो सके जो कि यह extremely beneficial है क्योंकि control करता है हमारे hair fall को nourish करता है follicle को long and strong भी provide करता है सो अब इसमें खास क्या है हमारा यह जो kit है क्यों हम लोग इसको hair के treatment में इसको consider करते हैं हम तो normally भी कर सकते थे लेकिन इसको treatment product हम लोग इसलिए भी बोलेंगे क्योंकि इसमें चार चीज़े आती है जो की hair fall के लिए specialized है specialized hair fall के लिए oil है shampoo है 100-100 ml का conditioner है 100 ml का और hair fall control serum है इसमें जो की 50 ml के है 50 ml का है oil mineral oil free है इसमें जो की mineral oil बहुत ज़ादा use करने के वज़े से बहुत सुखे-सुखे हो जाएंगे हमारे बाल तो ये combination of seven essential oils है इनके साथ साथ जिस तरह से हम oiling करते है उसी तरह से भी हमने करना है ये हमारे blood के circulation को अच्छा रखता है और इनके साथ साथ oil राट में आप कर सकते है या फिर बाल रोने के दो घंटे पहले कर सकते है जो कि हमारे लिए काफी अच्छे से helpful रहेगा हमने oiling कर लिया बहुत अच्छे से उसके बाद हम शांपू करेंगे शांपू आप ये use कर सकते हैं इसके इंदर शांपू भी आता है जो कि blood के circulation को अच्छा रखता है hair के growth को अच्छा रखता है natural moisture provide करता है strong रखने का काम करते हैं तो शांपू जिस तरह से हम करते हैं उसी तरह से हमें इसको करने के ज़रत है इनके साथ साथ हम फिर देखेंगे कि hair fall control conditioner इसमें हमने use करना है शांपू हमने कर लिया अपने बालों को अगर बहुत ज़दा अभी भी बहुत ज़दा आपको लगता है कि उसमें water है खासा किया हुआ है बहुत ज़दा ही लगा लिया है तो अगर एक बार में क्योंकि सबके बाल एक जैसे नहीं होते जिनके बाल बहुत पतले होंगे थोड़े कम होंगे उनके बालों में हो सकता है कि एक बार में शांपू से वह clean हो जाए लेकिन जिनके बाल थोड़े से बड़े बालों में घनी बालों में जादा ऐसा देखा जाता है तो इस तरह से आप यूज कर सकते हैं और इनके साथ अगर जिनके बाल बहुत जादा लंबे है बहुत लॉंग है बहुत स्ट्रॉंग है बहुत जादा घनी है तो अगर आपको लगता है शाम्पू अच्छे से spread नहीं हो पा रहा है आपके बालों में आप 2 is to 1 का ratio में आप यूज करेंगे मतलब आप थोड़ा सा एक जो मग रहेगा उसमें थोड़ा सा water लेंगे और जितना आपको मींड है शांपू की उतना शांपू लेके आपको करना है थोड़ा थोड़ा करके यहां पर यहां पर डाल के बहृत अच्छे से शांपू कर सकेगे जिस push बज़े से बहुत इच्छे से spread भी हो जाएगा but this is for the दोस हो है long hair जिनके बहुत लंबे घनी बाल है उनके लिए हमने शांपू करने के बाद conditioner यूज़ करने की ज़रत है बाल गीले है हमने क्या करना है थोड़ा सा बस conditioner को लेना है और अपने बालों में लगाने है क्योंकि यह strengthen करते है हमारे hair को नरिश करते है उल्चे रहते है टांगल रहते है यह उनको भी ठीक करने का काम करते है हमने क्या करना है थोड़ा सा हलका सा हमने conditioner लेके हाथों में लगा के बहुत अच्छे से अपने बालों के लेंस में लगाने है चाहिए वह male हो चाहिए वह female हो कोई भी person हो हमने roots में लगा के conditioner को मसाज नहीं करना है हमने अपने hair के length में लगाना है जिनके बाल लंबे है तो उनको कोई दिक्कत नहीं होगा लेकिन अगर कोई male person है तो अब जब आप यूज करेंगे तो हलका हलका बस बालों की ऊपर में करके आप लगाएंगे में मसाज नहीं करना है इनके साथ साथ तीन से पांच मिंट रखे पानी से प्लेन वाटर से आप वाश कर सकते हैं जोआं इनस्टेंटली कंडिशणर जो है यह इनस्टेंटली हमें रिजल्ट देता है कि हमारे बात बहुत स्टूद्व बहुत हो गये है और जो उलखें lazhes लगते थे वह काफी एक ऐसे harmful chemical है, इसमें भी आते हैं, कि जो हमारे hair के लिए बहुत अच्छे नहीं होते हैं, सो इसे वज़े से paraben free है, यह हमारे hair को बहुत ही अच्छे से, जो hair loss होने लग जाते हैं, यह उनको protection provide करता है, prevent करता है, nourish provide करता है, stronger बनाए रखता है, less likely to follow, बहुत कम chances रहते हैं hair fall होने के, हमने क्या करना है, क्योंकि यह product जो हमारा hair serum जो है, यह हमारा root activating hair serum है, तो हमने क्या करना है, clean हमारे hair में, बाल हमेशा हमने clean में ही इसको use करना है, ऐसा नहीं है कि हम लोग गंदे बाल में लगा नहीं सकते हैं, आप लगा सकते हैं गंदे बालों में, लेकिन फिर वो असर नहीं करेगा, कोई भी चीज़े, अगर हम जब तक जैसे कि हम daily daily नहाते हैं, बात लेते हैं, face wash करते हैं, brush करते हैं, ताकि hygiene maintain कर सके, हमारा health भी अच्छा रहे और mood भी काफी fresh रहे जिस वज़े से हमारा hair भी कुछ इसी तरह से ही है, हमारा hair जितना clean रहेगा, फिर हम उसका खयाल रखेंगे, तो अच्छा रहेगा, गंदे बालों में बहुत ज़दा धूल मिटियां आई हुई है, उसी के उपर अगर हम हर चीज़ लगाएंगे, तो वो क्योंकि धूल मिटी का layer है, तो जिसके वज़े से वो जो हम लोग लगा रहे हैं, वो penetrate नहीं करेगा, हमारे roots में नहीं चाहेगा, पहुच नहीं पाएगा वहाँ तक, तो इसी वज़े से वो असर नहीं करेगा, सो हमारा scalp clean होना चाहिए, अच्छे से shampoo सब कुछ कर लेने के बाद, हमारा जो hair fall control serum जो है, इसको लेके scalp में लगाना है, और हलका सा massage कर सकते है, keep it at least overnight for the best result, हम लोग ओवरनाइट रख सकते हैं इसको best result के लिए, इसको daily, daily हमको use करना है, daily use करने के वज़े से हमारे ये better होगा और इसको अगर आप सही से use करते हैं, या फिर जो भी आपके prospect रहते हैं, जिनका ये concern रहता है, कि उनके बाल बहुत जादा गिरते हैं, आप ये kit जरूर दीजे, उनको बहुत अच्छे से असर करेगा, और उनका health जो है, उनका supplementation, उनका internal, external दोनों अच्छे से खयाल रखत kit, right? So, if anyone is having any query, any question, अगर किसी को भी कोई भी query है, आज के हमारे sessions are related, webinars are related, अगर आपको आज का session कैसा लगा, वो भी आप अपना feedback यहां पर represent कर सकते हैं, या फिर अगर कोई question है, या फिर अगर आपने इस product को already use किया हुआ है, then also feel free to write it in a chat box, आप लोग chat box में लिखके बता सक करते हैं, so that I can know, thank you so much Tevrat sir, good to know that you like the session, and I believe कि everyone definitely will use this product, हर को यह प्रोड़ुक्त जरूर यूज करेंगे, because जो person बोलते हैं कि मुझे hairpoll कभी आस तक हुआ नहीं है और होता नहीं है, तो यह this is next to impossible, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि, you know, हमारे hairpoll होते हैं, लेकिन हम उनको ignore कर रहे होते हैं, जब तक पूरा फिर सर खाली नहीं होने लग जाए, तो वैसा condition ही ना आए, हम पहले ही अपने hair को treat करें तो better रहेगा. किट से dandruff, definitely क्योंकि हमने यहाँ पे, जैसे कि हमने hibiscus के बारे में discussion किया, neem के बारे में discussion किया, हमारा यह जो kit है, इसमें बहुत सारे ingredient ऐसे हैं, जिसका मानना रहता है कि वो dandruff को भी, अगर hair benefit के बारे में बोले, तो वो hair dandruff को भी clean बहुत अच्छे से करने का काम करते हैं. So you can use the product, right? और इनके साथ सागरी का मैं एक यह भी रहेगा, कि बहुत टाइम ऐसा होता है कि लोग हमें बोलते हैं कि यूनों, हमारे prospects हमें बोलते हैं कि उनके hair fall बहुत सादा हो रहे हैं, और हम उनसे पूछना भूल जाते हैं कि आपके hair fall कुछ न कुछ तो reason होगा, तो फिर हमें, अगर उनको like you know dandruff का problem होता है, तो वो यह नहीं बताते हैं कि कभी-कभी dandruff भी है, तो सरफ एक concern बताते हैं जो उनको सबसे ज़ादा रहता है, तो अगर कोई भी person हमसे पूछते हैं कि अगर hair fall बहुत सादा हो रहा है, then it's our responsibility हम उनसे पूछ सकते हैं कि आपको क्या dandruff है, क्योंकि dandruff की वज़े से भी बहुत सादा hair fall होने का chances होता है, so always, you know, इस question को हम लोग हमेशा पूछे तो better रहेगा, थैंक यू सो मच अविजीत सर, थैंक यू सो मच सर, definitely देवराद सर, you can use this product, क्योंकि ये product जो है हमारा, ये male और female दोनों के लिए ही बहुत अच्छे से work करता है, थैंक यू सो मच मधू मैम, फालगुनी मैम, dandruff के लिए क्या use करे, dandruff अगर बहुत सादा है, तो आप जैसे कि ये जो hair fall control kit है, use कर सकते है, इनके साथ सथ अब भी just हमने हाँ पर discussion किया, कि हमारा जो 11 in 1 nutritive hair oil है, आप use कर सकते है, dandruff shampoo use कर सकते है, अगर आप individual करना चाहते है, तो ये बहुत अच्छे से ऐसे करेगा, जैसे कि onion shampoo, जो अभी हमारा ये वाला है, with conditioner, उसमें भी बहुत अच्छे से dandruff को भी control करते है, जो infection होते हैं हमारे scalp में, उनको हटाता है, और oiling करिये, shampoo करिये, बहुत अच्छे से ऐसे करेगा, उसके साथ साथ, dandruff के साथ साथ अगर hair fall भी बहुत ज़दा हो रहा है, तो आप लोग उनका kit भी use कर सकते है, कितना दिन use करे, सागरी का मैम, I believe ये depend करता है कि हमारा hair का condition कैसा है, अगर बहुत साथ हेर fall, you know, थोड़ा सा हम लोग स्टार्टिंग टाइम में ही अगर हमने केर करने लग गए, तो ये बहुत अच्छे से असर करेगा, थोड़ा जल्दी हमें effect दिखेगा, लेकिन अगर बहुत problem हो चुका है, बहुत सरखाली होने लग गया है, तो वो time taken थोड़ा रहेगा, आप लोग at least 3-4 महीने तक इसको continue use करिए, आपको इसका बहुत अच्छा खासा result मिलेगा, और जिसको थोड़ी सी कम problem है, उनको हो सकता है कि उससे पहले भी result काफी अच्छे से मिल जाए, so approximately कम से कम इसको 3-4 महीने हम use करेंगे, तो बहुत अच्छे से असर करेगा, what is biotene? Sir, अभी हमने यहाँ पर discussion किया था, biotene जिसको हम लोग also known as vitamin B7, vitamin B का जो family होता है, right? So, जो vitamin B7 रहते हैं, उसको हम लोग biotene बोलते हैं, और biotene जो होता है, हमारे hair के growth के लिए बहुत अच्छा होता है, तो जिसके वज़े से, you know, कभी-कभी ऐसा होता है, कि हमारे बाल बहुत अच्छे से बढ़नी रहे हैं, हमारे जो nails है, हमारे nails बहुत बार-बार तूटने लग जा रहे हैं, हमारे बाल बहुत अच्छे से growth उनका नहीं हो रहा है, केरेटीन जो रहते हैं, क्योंकि केरेटीन is a form of protein, राइट, सो जिस वज़े से, ये हमारे हेर के growth को बहुत अच्छे से रखने का काम करते हैं, इस विटमिन B7, इस विटमिन B7, I can't stop my hair fall, ओके, सो आइब बिलीव, what you are using, आप एक बार चैट बॉक्स में लिख सकते हैं, कि आप ऐसा क्या यूज़ कर रहे हैं, या फिर कुछ आपका डाइट कैसा है, एक बार अगर मैं supplement की बात करूं, हो सकता है कि हमारा hormone बहुत ज़दा disbalance होने के वज़े से ऐसा problem हो रहा हो, तो हम लोग hormone balance ले सकते हैं, हो सकता है कि हमारे body में बहुत सदा minerals की कमी हो, उस वज़े से भी बहुत ज़दा you know hair fall के problem, क्योंकि यह हम लोग बोल सकते हैं, यह internal issues में बता रही हैं, तो उसके वज़े से भी हो सकता है, तो आप KMD या फिर CTMD ले सकते हैं, इनके साथ साथ आप जो हमारा daily plus है, daily plus आप ले सकते हैं, इनके combinations आप use करेंगे, तो आपके लिए बहुत अच्छे से असर करेंगा, और इनके साथ साथ हमारा एक सिरफ आता है, collagen health syrup वो बहुत अच्छे से हमारे health के लिए असर करेंगा, इवन हमारे head के लिए बहुत अच्छे से असर करता है, skin as well as head, जिस वज़े से आपका यह internally रहेगा, externally जो आप use करेंगे, आप oiling करेंगे और यह जो kit है, यह kit आप specially use करेंगे, अपना diet अच्छा रखें, 100% बहुत अच्छे से असर करेंगा, all you have to do is, कि आपने इस तरह से use करना है, continue use करना है, health का क्या करना है, सब चीज़े दीरे-दीरे control हो जाएंगे, सूरज दीन सर्व, मुझे आपका question समझ में नहीं आया, कि आपने मतलब किसका price actually में पूछा है यहां पे, तो एक बार उसका अगर आप थोड़ा सा अच्छे से लिखेंगे तो better रहेगा, वीनु जी आप चाट वॉक्स में ही लिख सकते हैं, क्योंकि यह webinar है, सो यहां पे unmute नहीं कर सकते हैं, अगर you know like group meetings रहते तो जरूर unmute हो सकते हैं, लेकिन अभी यह webinar है तो unmute नहीं कर सकते हैं, so it's better कि आप अपनी question को अगर लिखेंगे तो अच्छा रहेगा, भिंगे हुए बालो में बाल बांदने से भी hair fall होता है, definitely होता है, बहुत जदा होता है, अगर बाल गीले रहेंगे और हम लोग बाल को बांद के रखेंगे तो वो खिचने लग जाएंगे, so जिसके वज़े से उससे बाल तूटेंगे ही तूटेंगे, उनके साथ-साथ हम लोग बहुत जदा टीवी में देखते हैं, आड देखते हैं, जो बहुत सारे actress होते हैं जब वो कुछ oil या फिस शांपू का जब आड करते हैं, तो वो लोग जैसे बातरूम से निकलते हैं, टॉबल से बहुत अच्छे से बहुत थिक सा बहुत भारी सा मोटा सा टॉबल से अपने बालों को बालों को बांद के बाहर निकलते हैं, right, so यह जो प्रेक है, यह I don't think so कि अच्छी है, मान लिजे कि अगर हमें कोई बहुत पतले से हैं और हमें कोई ऐसे खींच रहा है, तो obviously हम उस portion में खिच के जाएंगे, इसी तरह से हमारे बाल भी होते हैं, अगर इतने मोटे टॉबल से हम लोग अपने बालों को गीले बालों को ऐसे ड्रेप कर देंगे, बालों को बांद लेंगे, तो definitely बाल बहुत ज़दा क्योंकि वो टॉबल गीला हो जाएगा, गीला होने के साथ वो और भारी हो जाएगा और बाल एकदम खिच खिच के तूपने लग जाएंगे, अगर आपको यूज़ करना है तो एक सिंपल सा आप बहुत लाइट सा आप कपड़ा यूज़ कर सकते हैं अपने बालों को ड्रेप करने के लिए बस थोड़ी देर के लिए जब तक पानी सुख जाए उसके बाद आप निकाल दीजे, नैचरली जितना सुखेगा उतना जदा अच्छा है, बालों को बांग के नहीं रखना है गेले में, अगर बहुत जदा ड्राई है तो आइलिंग करें क्यूंकि नहीं करने के वज़े से बहुत जदा प्रॉब्लम्स होते हैं, आप आप आइलिंग कर सकते हैं, इनके साथ साथ जो हमारा अनियन बायटिंग शापू वित कंडीशनर है क्यूंकि ड्राइनिस को हील करेगा, कंड यूज नहीं किया है ऐसा है क्या अगर आप हेरफॉल के लिए पूछ रहे हैं तो हेरफॉल अगर बहुत सदा है तो आप इसका किट यूज करें किट काफी जदा पैटर रहेगा हेर नियल स्किन ओके सो अगर हेर नियल स्किन जो हमाई अच्छे रखने तो इसके लिए हमारा स्किन हल्स सिरफ आता है आप बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं डेली प्लस यूज कर सकते हैं स्किन हल्स सिरफ यूज कर सकते हैं कोलाजिन सिरफ यूज कर सकते हैं तो उनके के लिए बेटर रहेगा थारेट के वज़े से अगर बहुत जदा यू नो बाल आपके बहुत जदा उठ रहे हैं तो डेफिनिटली क्योंकि वह कंडीशन है इस वज़े से बहुत जदा हो रहा है तो बट येस वी है और हमें ल॥ी सारी चीज़ों को जो चैनल करना है तो ओब अश्वा सब्सक्राइब वह आपके चांगे इसлом it's approximately 2000 we can say in fact यह जो मेरे बहुत जदा फॉल हो गए है डेफिनिटली अगर हेर का फॉलिकल खुला हुआ है आप बहुत अच्छे से ऑइलिंग करिये और इनके साथ साथ शांपू करिये यह शांपू करने के बाद आप बहुत अच्छे से सप्लिमेंटेशन भी लीजिए जैसे कि हमने यहां पर डिसकॉशन किया को लाजिन हेल्थ आप ले सकते हैं इनके साथ-साथ आप के मडी या फिसी टी ऐमडी ले सकते हैं डेली प्लेस ले सकते हैं जो कि बहुत अच्छे से आपके लिए और ये जो हमारा Hairful Control Kit है जिन्होंने ये question पूछा था price के बारे में ये combo intro pack में भी आ रहा है जिसका cost है 2100 रूपीस तो 2100 रूपीस में हमें दो pieces of Kiva ये जो हमारा kit है Hairful Control Kit भी आ जाएगा one piece magnesium chloride biscofide भी आ जाएगे तो combo intro pack से लेंगे तो और ज़्यदा पेटर रहेगा ये हर जो like ये old hair type के लिए है आप use कर सकते है hair fall काफी जदा हो रहे है hair conditioner का benefit क्या है conditioner अगर बाल बहुत सूखे सूखे रहते हैं dry रहते हैं fragile रहते हैं बहुत उल्जे उल्जे बाल रहते हैं जिसके वज़े से हम जब उनको फिर comb करते कंगी करते हैं तो वह सूलचते नहीं है इंफेक्ट और जड़र तूटने लग जाते हैं क्योंकि बहुत उल्जे वे रहते हैं जिस वज़े से हम अगर conditioner यूज़ करते हैं तो हमारे बालों में shine provide करती है उनके साथ शाइनी रखेगी टैंगल फ्री बनाए रखने का भी काम करती है अनियन और यूज़ कर रहे हैं अगर आपका hair fall का problem है तो आई सजेस्ट की आप यूज़ का करें बहुत अच्छा रहेगा जादा बैटर रहेगा with supplementation यह आपके लिए बहुत अच्छे से असर करेगा right thank you so much everyone thank you so much good to know कि आप सब क्योंकि आज जो हमारा session हुआ सबसे ज़्यादा हमने query round ही रखा है यहाँ पर I believe तो it's good it's काफी ज़्यादा you know interesting है काफी ज़्यादा अच्छा है तो definitely मेरी हमेशा आप सबसे यही request रहेगे कि ज़्यादा से ज़्यादा number of people आप लोग join हो अपने team members को को भी join करें इनके साथ साथ जो हमारा session है उससे सबसे ज़्यादा हमारा query round हो जिसके वज़े से हमें और ज़्यादा हम clear हो सके अपने products को ले के right और अगर dandruff का problem है तो भी वालगोनी माम आप एक बार यूज़ कर सकते हैं हमारा ये kit यूज़ कर सकते हैं क्योंकि उनके बहुत सारे ingredients वो डांट्रफ को भी रिलीफ प्रोवाइट करते हैं एक बार आप यूज़ करके देखेगा right so thank you so much everyone for you know having giving us a precious time और if you really like the session आप लोग अपनी team members को भी शेर कर सकते हैं क्योंकि ये facebook live है so thank you so much from the bottom of my hair thank you so much all झाल